तो उनका डेथ हो गया है। Hey guys what's up good morning this is mister RDJ and आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ मेरे नए ब्लॉग में। तो गाइज़ यहाँ पे दूध है एक गिलास जो कि बहुत ज़्यादा गर्म होने की वजह से लाल दिख रहा है एकदम। तो अभी इसको निपटाते हैं। गाइस बहुत ज़्यादा गर्म है ये, अभी भी इधर गर्म है। इस वजह से थोड़ा पीने में दिक्कत हो रहा है। तो गाइस गर्म दूध में पता नहीं क्यों टेस्ट नहीं आ रहा है। इससे अच्छा तो ठंडा दूध ही रहता है। तो सुबह और शाम अब रोज़ पीऊँगा भाई ठंडा दूध, क्योंकि बालों की समस्या मुझे दूर करनी है। तो जो जो करना पड़े करूँगा मैं, ओके? वैसे लास्ट से बाकी है, निपटाता हूँ यार, पता नहीं क्यों टेस्ट ही नहीं आ रहा है। तो जब से मैं गोवा से आया हूँ ना तो यार मैं अपने बाड़ी में कभी गया ही नहीं देखने की कौन से खेत में क्या लगा है। तो गाइज़ मैं अभी जाने वाला हूँ और देखने वाला हूँ कौन से खेत में क्या लगा है। और भाई मेरे पहाड़ी में ना बहुत सारे आम के पेड़ हैं तो मैं देखने वाला हूँ कि कौन कौन से पेड़ में इस साल फूल आए हैं कि नहीं आए हैं। पहले आम के पेड़ में फूल आता है, उसके बाद उस पर फल लगते हैं। गाइज़ सबसे पहले तो इससे मिलिए मेरे छोटू उस्ताद से। ये देखो, ये कैमरा में है बोलो, नहीं बोलेगा नहीं बोलेगा। इधर आजा इधर आजा। ये वाला खेत है हमारा जो बाड़ी साइड का गेट है ना, उसका फ्रंट खेत ये है। तो इस पे लगा है चना और धनिया। तो गाइज अब चलते हैं आगे की ओर और, उधर मम्मी कुछ कर रही है। तो गाइज मम्मी पानी पला रही है, तो चलिए देखते हैं इस खेत में क्या लगा है। ओ भाई ओ भाई, बहुत ही खतरनाक है। तो गाइज़ ये मम्मी पानी पला रही है इस वाले खेत में। उधर है आलू, सॉरी ये आलू है और वो लहसुन है ना। तो गाइज़ वो है लहसुन और ये है आलू, ये भी आलू है, ये भी आलू है और उधर थोड़ा बहुत टमाटर लगा है और ये गन्ना है। तो मैं चलता हूँ आगे की ओर। भाई आराम से भाई।
गाइस ये देखिए लगे हैं टमाटर, अभी पके नहीं हैं लेकिन बहुत जल्द पक जाएँगे।
ऑल राइट गाइज आगे चलते हैं और देखते हैं बाकी के खेतों में क्या लगा है। हम लोग दो खेतों के एकदम बीच वाले पार पे हैं। तो इस साइड के खेत में लगा है सरसों और इस साइड के खेत में लगा है अलसी, अरसी, जो भी बोलते हो मुझे पता नहीं है, गांव में अरसी बोलते हैं तो उसी नाम से मैं जानता हूँ। मुझे पता भी नहीं होता कि है क्या, लेकिन मैं मम्मी से पूछ के आया हूँ कि क्या क्या लगा है, इसलिए मैं आपको बता पा रहा हूँ, नहीं तो अनपढ़ गंवार है भाई हम। तो भाई एक चीज़ और, ये जो मेरे पीछे पेड़ देख रहे हो ना, ये भाई बहुत ज़्यादा एकदम स्पेशल वैरायटी का आम का पेड़ है और इसमें ना बड़े-बड़े आम के फल उगते हैं, लेकिन इस साल इस पर फूल ही नहीं लगा है और इस साल आशा ख़त्म है, इससे कोई उम्मीद नहीं है, एक फल भी नहीं देगा ये। ये देखो एकदम ब्राउन हो रखा है। फूल इतने लगे हैं इस पर एकदम ब्राउन हो रखा है। लेकिन ये टिकेगा नहीं, मुझे जहाँ तक उम्मीद है। जैसे ही हवा चलेगा ना, गर्मी आते आते पूरे फूल झड़ जाएँगे और इसमें आम का फल बहुत कम लगेगा देखना। होप लग जाए, लेकिन बहुत ज़्यादा ब्राउन हो गया है वो बहुत जल्दी झड़ जाएगा ये, क्योंकि सूखते जा रहा है। तो गाइज़ मैं आपको गिनाता हूँ कि हमारे कितने आम के पेड़ हैं। वहाँ पे एक, दो, तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, एक ये आठ और वो नौ, एक दस, ग्यारह, बारह। बारह मुझे यहाँ से दिख रहे हैं और ये सिर्फ़ यही बाड़ी बाड़ी के अंदर है और बाहर जंगल में हम लोग लगाए हैं मतलब हम लोग क्या, मेरे दादाजी लगाए थे तो वहाँ पे बहुत सारे पेड़ हैं। हे गाइस तो मैं यहाँ पे बैठा था, मोबाइल चला रहा था, उतने में मम्मी मेरे को आवाज़ दी और बोलती है कि तेरे दादाजी का डेथ हो गया है। मतलब अभी अभी मेरे को पता चला कि एक दादाजी हैं मेरे चोरभाटी गाँव में मतलब वो सगे दादाजी नहीं हैं, लेकिन हाँ मेरे परिवार के हैं, हम लोग सब परिवार हैं। तो क्या है, हम लोग यहाँ भेलमा में तो आके बसे थे हमारे दादाजी लोग तो हमारा पूरा परिवार चोरभाटी और गोरसी में है, तो उनका डेथ हो गया है। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। और ये एक बैड न्यूज़ है। गाइस ये पाइप देख रहे हैं, ये यहाँ से पूरा गायब हो जाता है, इसके नीचे नीचे पूरे पार में पूरे कुएं तक जाता है गाइस ये पाइप। एक्चुअली में अब तो ये ख़राब हो गया है गर्मी में और इतने दिनों तक मिट्टी के नीचे दबे दबे, और पानी भी पड़ता रहा, पूरा गीला होने कारण ख़राब हो चुका है। लेकिन पहले ये काम करता था और जब हमें इन खेतों में पानी लाना होता था तो इसी पाइप के द्वारा लाते थे। ये मेरे पापा लगाए थे। ठीक है गाइज, आज का ब्लॉग करते हैं फिर समाप्त। होप आप सभी को वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, और हाँ कम से कम एक दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कर दो यार, और भाई को सपोर्ट करो। And thank you, love you all, bye.